हेलो फ्रेंड्स, मैं CA मोहित पनेट आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। जैसे GST, इनकम टैक्स हम सब प्रोफेशनल्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वैसे ही साथ में हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि हमें जो है बहुत ज़्यादा मदद करेगा हमेशा। चाहे हम बात करें इनकम टैक्स की, चाहे हम GST की, चाहे अदर लॉज में अगर हम बात करें, चाहे हम एज अ एडवोकेट प्रैक्टिस कर रहे हैं, किसी लीगल मैटर में प्रैक्टिस कर रहे हैं, सिविल में, क्रिमिनल में, जोन सा जहाँ पे भी हेल्प जो है प्रैक्टिस कर रहे हैं, ये एक ऐसी जो है डिस्कशन है जो कि हर एक के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आज नहीं तो कल हमें इसको यूज़ करना ही करना पड़ेगा, अदरवाइज जो है बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। ठीक है, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं AI tools के बारे में, जो कि मेनली प्रोफेशनल्स के बारे में आज हम कवर करेंगे। वैसे तो बहुत सारे हज़ारों AI tools हैं, लेकिन बात करें अगर प्रोफेशनल्स के लिए उनमें से कौन कौन से टूल्स जो है यूज़ हो सकते हैं, वो आज की इस डिस्कशन में हम बात करेंगे। वन बाय वन लेके चलेंगे। और अभी मोस्टली क्या होता है, एज अ चैट जीपीटी हम लोग समझते हैं कि AI tool मतलब चैट जीपीटी, लेकिन एज अ प्रोफेशनल अगर हम बात करें तो बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं हमारे लिए जो कि हम यूज़ कर सकते हैं अपनी प्रैक्टिस को आसान बनाने में। जो हमारा काम 5 घंटों में हो सकता है उसको हम विद इन 15-20 मिनट्स या उससे भी कम घंटों में जो है हम कर सकते हैं। ज़रूरत है तो हमें उस टूल को समझने की। ठीक है, तो एक वन बाय वन जो है हम उस टूल्स को डिस्कस करेंगे जो कि हमारे लिए, चाहे हम GST का काम कर रहे हैं, चाहे हम इनकम टैक्स का काम कर रहे हैं, चाहे हम अदर उसमें कैपेसिटी में काम कर रहे हैं, तो भी हमारे को वो सारे टूल्स जो है मददगार रहेंगे। तो आइए मूव करते हैं स्क्रीन पे और शुरू करते हैं आज की डिस्कशन को, जो कि हम कहेंगे जिसका टॉपिक रहेगा हमारा AI tools for professionals. तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे use of AI for advocate, CA, CS या अदर प्रोफेशनल, सबके लिए जो है ये यूजफुल रहेगा। उसके बाद हम बात करेंगे किस किस को ये अफेक्ट करेगा, टू वूम AI effect, क्या इन सबको अफेक्ट करेगा या फिर इनके अलावा और कौन कौन सी कैटेगरी है जिनको इफेक्ट कर सकता है। इसके बाद AI role क्या है प्रोफेशनल सर्विसेज के अंदर, AI का कितना रोल है। इसके बाद पास्ट AI का पास्ट कैसा रहा और आने वाले ट्रेंड में क्या होगा वो हम देखेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे कौन कौन से हमारे लिए प्रोफेशनल के लिए टूल्स हैं। उसके लिए टूल्स में क्या होता है, हम जब टूल्स वो यूज़ करते हैं तो हमारे को अलग अलग प्रॉम्प्ट्स देने पड़ते हैं, अलग अलग प्रॉम्प्ट्स जो है देने पड़ते हैं। अगर हम प्रॉपर प्रॉम्प्ट्स देंगे तो ही हमारे को प्रॉपर जो है उस पर रिजल्ट देगा, क्योंकि हम एक AI के साथ एक इंटरेक्शन कर रहे हैं, एक मशीन लर्निंग है जहां पे हम इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो हमारे को अगर प्रॉपर रिजल्ट चाहिए तो हम उसको प्रॉपर कमांड देनी पड़ेगी, हमें उसे बताना पड़ेगा कि हमारे को ये वांट है, तब जाके ही वो दे पाएगा। तो वो प्रॉपर कमांड क्या है, तो उसको बोलते हैं प्रॉम्प्ट। और इसके लिए, इसको समझने के लिए जो टूल यूज़ किया जाता है इसको कहते हैं प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। तो प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के तहत जो है इस तरीके से हमारे को प्रॉम्प्ट जो है देखने होते हैं कि हम क्या कमांड दें।
क्या NLP दें उस मशीन लर्निंग को ताकि हमारे को जो रिजल्ट चाहिए वो जो है निकल के आ जाए। तो हम यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्रॉम्प्ट्स की जो है यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, अलग अलग प्रॉम्प्ट्स को। इसके लिए मैं कुछ सैम्पल प्रॉम्प्ट्स जो है हम यहाँ पे डाल भी दिए हैं ताकि जो है ईजी वे में जो है हमारे को प्रॉम्प्ट्स भी मिल जाए, ठीक है ना। तो हमें रिप्लाई कैसे ड्राफ्ट करना है, प्रोफेशनल रिप्लाई कैसे ड्राफ्ट करना है उस तरीके से, और उसमें MS word में क्या हम एक ही बार में जो है किस तरीके से हमारे वर्ड में हम एक ऐसी कमांड निकाल लें ताकि जो है उस कमांड को यूज़ करके पूरा हमारा वर्ड डॉक्यूमेंट जो है ठीक हो जाए। और ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव के बिहाफ पे हम रिप्लाई कर रहे हैं कैसे होगा, तो अलग अलग इसमें बहुत सारे MRL draft कर रहे हैं, कोई आउटस्टैंडिंग पेमेंट के लिए जो है हम क्लाइंट को मेल भेज रहे हैं तो किस तरीके से हम मेरे को प्रॉपर मेल्स वगैरह ड्राफ्ट करनी चाहिए, उसका क्या प्रॉम्प्ट रहेगा उसको हम बात करेंगे। लास्ट में हम बात करेंगे कि MS Excel, Word, PowerPoint जो कि हम सब बहुत यूज़ करते हैं, उसमें AI का क्या रोल है, AI की मदद से हम MS Excel में, MS Word में, MS PowerPoint में किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद AI software for professional various कौन कौन से हैं वो सारे बात करेंगे। तो सबसे पहले हमने बात करी use of AI for advocate, CA professionals, सबके लिए ज़रूरी है, चाहे आज की डेट में कोई प्रैक्टिस में है उसके लिए भी ज़रूरी है, कोई कहीं पे जॉब कर रहा है उसके लिए भी ज़रूरी है, कहीं पे मतलब आज की डेट में ये बहुत नेसेसिटी टूल जो है बन चुका है। तो हर एक को ये अपनाना पड़ेगा, क्योंकि क्या है कि AI will not replace you, ठीक है ना, AI replace नहीं करेगा, लेकिन वो पर्सन जिसको AI आता होगा वो ज़रूर जो है एक ऐसे पर्सन को जिसको AI की जानकारी नहीं है उसको ज़रूर रिप्लेस कर देगा। मेनली काफ़ी ज़्यादा हमने देखा भी है कि जो है जॉब्स काफ़ी ज़्यादा जो है कुछ टेन्योर में काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुई हैं ड्यू टू AI। अब बात करें कि कौन से सेक्टर को इफेक्ट करेगा। अब मान लेते हैं कोई गुड्स के केस में है, कोई फर्नीचर बनाता है, क्या इसको इफेक्ट करेगा, क्या इसको AI effect करेगा? वो मटेरियल लेता है, फर्नीचर बनाता है, सेल करता है, क्या उसको AI effect कर सकता है? ये आपके सामने क्वेश्चन है। कमेंट बॉक्स पे प्लीज़ मेंशन कीजिएगा आपका क्या इसके ऊपर व्यू है। इसके बाद मान लेते हैं कोई मोबाइल बनाता है। अब क्या आपके व्यू में जो भी आपने सोचा कि फर्नीचर के केस में आपने सोचा होगा या तो हाँ AI effect करेगा या फिर ना AI effect इसको नहीं करेगा। दोनों केस में अगर आपका गुड्स दोनों प्रोडक्ट ही हैं तो अगर प्रोडक्ट चेंज हो रहा है तो क्या AI effect करेगा? देखिए इसमें क्या है कि अगर स्मॉल सेगमेंट में है, कोई वो मेजर जो है डिसीजन, मेजर सर्विसेज नहीं लेता तो उस केस में हो सकता है उसको इफेक्ट ना करे। लेकिन अगर मान लेते हैं कोई बड़ी एंटिटी है जो कि सर्विसेज लेती थी, एज अ कंसल्टेंट सर्विसेज लेती थी, तो वो हो सकता है AI की मदद से जो है उसको सर्विसेज लेने की, कुछ सर्विसेज लेने की ज़रूरत ना पड़े, तो उसकी कॉस्ट जो है कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। गुड्स के केस में बात करें तो यहाँ पे फ़ायदा क्या होगा कि उसकी जो है कॉस्ट जो है कम हो जाएगी, उसका जो उसके इनवर्ड सर्विसेज की कॉस्ट थी वो जो है वहाँ पे कम हो जाएगी।
ये उसको फ़ायदा मिल सकता है। बाकी उसको जो प्रोडक्शन वगैरह है वो तो उस तरीके से ही रहेगी। अब बात करते हैं सेकंड कैटेगरी की। सेकंड कैटेगरी हमारी आती है सर्विस। अब सर्विस में बात करें तो दो तरीके की सर्विस हो गई, एक तो प्रोफेशनल सर्विसेज हो गई, ठीक है ना, एक हमारी हो गई other than professional services। Other than professional services example ले तो मान लेते हैं कि हमें कुछ काम है, हमें कारपेंटर को बुलाना है, ठीक है, हम अर्बन क्लैप वगैरह से कारपेंटर को बुला रहे हैं, ठीक है। अब या फिर हमने ऑन कॉल प्लम्बर को कॉल करी, प्लम्बर आया, उसने चार्जेस लिए, ठीक है ना, उसने भी सर्विस दी, उसने चार्जेस लिए और वो जो है ठीक करके चला गया। तो उस केस में क्या है, क्या उस सर्विसेज को एआई इफेक्ट करेगा? अब ये जो सर्विस थी ये बेसिकली क्या थी, इसमें फिजिकल एफर्ट लग रहे थे। इसमें क्या लग रहे थे, फिजिकल एफर्ट लग रहे थे। जो हमने बात करी प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन, इस तरीके इसमें क्या आपने कॉल करी, पर्सन आया, उसको जो है ठीक करके चला गया। तो यहाँ पे एआई का कहीं पे भी इन्वॉल्वमेंट नहीं रहा, एआई का वहाँ पे कहीं पे भी इन्वॉल्वमेंट नहीं रहा। तो उस केस में इस तरीके के सेक्टर को जो है एआई can still assist them by performing the information, scheduling, appointment and all this. यहाँ पे क्या है, सिर्फ अगर अपॉइंटमेंट वगैरह से रिलेटेड अगर कोई टास्क रहता है, जैसे हमने कहा अगर अब हम अर्बन क्लैप वगैरह अगर अदर मीडिया के थ्रू यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे जो है इफेक्ट कर सकता है। एल्स अदरवाइज हमने कॉल करी और पर्सन आके ठीक कर गया, वहाँ पे इफेक्ट वो नहीं करेगा। अब बात करते हैं हमारे जैसे प्रोफेशनल के केस में कोई एज अ एडवोकेट सर्विस दे रहा है, कोई as a CA CS service दे रहा है, तो कहाँ क्या वहाँ पे इफेक्ट करेगा? वहाँ पे बहुत ड्रास्टिक इफेक्ट करेगा, क्योंकि क्या है कि लीगल डिसीजन लेना, जो भी बेसिकली अगर हम कहें कोई सिटिंग वर्क हमारा जो जहाँ पे भी माइंड का एफर्ट लगना है, उस केस में जो है ये कहीं ना कहीं इफेक्ट कर जाएगा। चाहे डॉक्टर ने ट्रीटमेंट करके उसको, अगर कोई फिजिकल ट्रीटमेंट है वो अलग हो जाएगा, अदर वो जो कंसल्टेंसी दे रहा है उस केस में जो है आज के डेट में पेशेंट जो है वो सिस्टम पे सर्च करके भी जो है अपना एआई पे सर्च करके भी जो है अपने पूरा का पूरा जो है प्रॉब्लम बता सकता है, उसको पूरी की पूरी उसमें एनालिसिस उसमें मिल जाती है। तो इस तरीके से प्रोफेशनल्स को कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा। तो हम सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको समझना कि एआई बेसिकली क्या कहना चाह रहा है, किस तरीके से इसमें हमारे को, हमने तीन गुड्स के केस में देखा, सर्विस में हमने अलग अलग बात दी कि किस सर्विस में इफेक्ट करेगा, किस में नहीं करेगा। बात करें कि किस तरीके से रूटीन वर्क में क्या क्या एआई का इंपैक्ट रहेगा। रूटीन वर्क में अगर बात करें कि इस तरीके से अगर मान लेते हैं data entry, tax calculation, document preparation, ये क्या है कि ये जो इस तरीके के रेगुलर वर्क है ये भी धीरे धीरे अपने आप ऑटोमेट बेसिस पे होने लग जाएंगे। बहुत सारे ऐसे टूल्स आ गए हैं जो कि रेगुलर टास्क को भी जो है अपने आप ही ऑटोमेट कर देते हैं। अभी हम नीचे कुछ इस तरीके के इसके एग्जाम्पल्स भी देखेंगे। बात करते हैं एडवांस टास्क के। इसके अलावा जो होता है जहाँ पे हम कहें लीगल रिसर्च करनी है, किसी कॉन्ट्रैक्ट एनालिसिस करना है, ड्राफ्टिंग करनी है लीगल डॉक्यूमेंट की, जो हमारे रेगुलर टास्क नहीं रहते, अदर देन रेगुलर कभी कभार के टास्क होते हैं, वहाँ पे भी जो है एआई का एक मेजर रोल रहेगा। जैसे अभी हम एग्जाम्पल देखेंगे, जब हम प्रॉम्प्ट्स वगैरह देखेंगे तो वहाँ पे भी देखेंगे कि प्रॉम्प्ट्स डाले तो हमारे को पूरी ड्राफ्टिंग निकल के आ गई कि हमारा ये नोटिस था, इसका रिप्लाई बना दीजिए, वो पूरा का पूरा आपको रिप्लाई बना के दे देगा। इस तरीके के भी टूल्स हैं जहाँ पे आपको वो नोटिस जस्ट अपलोड करना है, करना है, उसको कहना है कि इसका रिप्लाई बना दीजिए, वो रिप्लाई बना के दे देगा। हमारी सारी की सारी डिस्कशन हम इस पे करेंगे, नीचे सारी डिटेल्स है इसके बारे में, किस तरीके से कौन कौन से टूल्स हैं, वो सारी जो है हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। लेकिन पहले समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एआई कैसे कैसे इंपैक्ट कर रहा है, routine task, advance task, client interaction. अब इंट्रैक्शन की बात करें तो इंट्रैक्शन को भी जो है आज के टाइम में 24/7 सपोर्ट इस तरीके से जो है एआई बेस्ड हो चुका है कि आप ऑटोमेटेड टूल्स को यूज़ करके भी जो है इंट्रैक्शन कर सकते हैं क्लाइंट के साथ। क्लाइंट की मेल आई, अपने आप रिवर्ट आ गया, अपने आप रिवर्ट चला गया। जैसे आजकल हम व्हाट्सएप पे ऑटोमेशन देखते हैं, हम मैसेज आता है, उसमें कैटेगरीज होती हैं, सेलेक्ट करते हैं, फिर मैसेज आता है। तो ये सब क्या है, ये है बेसिकली सब एआई बेस्ड चल रहा है, ठीक है ना। अब बात करें पास्ट और अपकमिंग मूव क्या है। पास्ट की मूव करें तो अगर हम बात करें मेनली क्या जो शुरुआत में जो हमारा AI tool था चैट जीपीटी, जो कि 30 नवंबर 2022 को जो है लॉन्च हुआ था। इसके आने के बाद जो है एआई बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा। इसका अगर ट्रेंड देखें 2012 से लेकर जो है काफ़ी ज़्यादा जो है पेटेंट जो है ग्रांट हुए हैं एआई पे, जहाँ पे सबसे मेजर सबसे ज़्यादा जो है चाइना के पास जो है एआई पेटेंट है 30,652 जो है 2021 में ही उनके पास इतने पेटेंट आ चुके थे, ठीक है ना। बात करें सेकंड नंबर पे तो यूएसए 17,738 जो है पेटेंट उनके पास आ गए थे। फिर जो है इंडिया, यूके और अदर जो है rest of the world countries जो है उनके पास भी पेटेंट है। तो इस तरीके से जो है ड्रास्टिक हम देख रहे हैं, ये फ्लो जो है ड्रास्टिक जो है अपवर्ड ट्रेंड में जो है देखने को मिला है, काफ़ी ज़्यादा जो है इसको इम्पैक्ट किया है। इसके बाद करें पेटेंट स्क्रैप की, तो देखो नंबर ऑफ एआई पेटेंट हमने बात करी 31 टाइम्स, ठीक है। अगर हम 2010 में करें तो सिर्फ 2000 पेटेंट्स, जो कि 2022 में 31 टाइम्स जो हैं बढ़ चुके हैं। तो टाइम्स देखिए कि 31 गुना, कहाँ 2000 कहाँ 62,000, तो इतना मेजर जो है फ़र्क आ गया। और अनग्रांटेड पेटेंट्स की बात करें तो 2022 में there was over twice as many ungranted patent, क्योंकि क्या है कि देखो काफ़ी सारे पेटेंट ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, तो अभी अनग्रांटेड पेटेंट्स ही इतने सारे 1,28,000 जो है उन्होंने बताया 2022 में जो है अनग्रांटेड पेटेंट्स थे। अब इसकी मूवमेंट की बात करें तो बहुत अलग अलग, देखो एक टाइम होता था जहाँ पे सिस्टम नहीं था, कंप्यूटर्स वगैरह भी नहीं थे, वहाँ पे फिजिकल जो है चीज़ें होती थी, फिजिकल एक्टिविटी करने पे ही जो है रेवेन्यू का जनरेशन होता था। टेक्नोलॉजी चेंज होती गई, कंप्यूटर आए, नई नई टेक्नोलॉजीज आई, मशीनरीज आई, तो वहाँ पे जो है वेल्थ क्रिएशन का मैकेनिज्म जो है चेंज हो गया। वेल्थ अगर 1760 की बात करें जहाँ पे फार्मर्स फिजिकल जो है एक्टिविटी करते थे, वहीं से ही जो है वेल्थ ड्राइव होती थी, वो जो है फार्मर से लेकर फैक्ट्री वर्कर्स पे शिफ्ट हो गई। अब फैक्ट्री वर्कर जो है वो ज़्यादा कमाने लग गए फार्मर से।
धीरे धीरे क्या हुआ, फार्मर फैक्ट्री वर्कर से जो है मशीन ऑपरेटर, जिसके बाद मशीन्स होती थी वो वाली फैक्ट्रीज जो है ज़्यादा अच्छा ऑपरेट करने लग गई एज़ कंपेयर टू जो नॉर्मल फैक्ट्रीज होती थी। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, और टेक्नोलॉजी चेंज हुई, 2005 में मशीन्स की जगह जो है टेक्नोलॉजी आ गई, ठीक है ना। मशीन्स को भी टेक्नोलॉजी ने ऑप्ट कर दिया, टेक्नोलॉजी बेस्ड चीज़ें चलने लग गई। लेकिन अब जो सिनेरियो है वो टेक्नोलॉजी से जो है ऊपर आ चुका है, टेक्नोलॉजी से भी एआई और जो है या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेसिस पे आ चुका है, जहाँ पे मशीन्स जो है अपने आप काम कर रही हैं, मशीन्स जो है अपने आप रिस्पॉन्ड कर रही हैं, या उसके पास जो डाटा क्लब होता जा रहा है, गैदर होता जा रहा है, उसके बिहाफ पे जो है ऑटोमेटेड बेसिस पे जो है ये सारा रिप्लाई आता जा रहा है। अब बात करें कौन से टूल्स ऐसे हैं जो हम प्रोफेशनल एज अ प्रोफेशनल जो है यूज़ होते हैं। सबसे मोस्ट कॉमन और मोस्ट यूज जो कि हम एआई का नाम लेते हैं तो हमारे माइंड में सबसे पहले आ जाता है, जो कि हम कहते हैं चैट जीपीटी। चैट जीपीटी जो है 30 नवंबर 2000, हमने पहले भी बताया 30 नवंबर 2022 को जब ये आया तो ये मोस्ट पॉपुलर, आज भी जो है मोस्ट पॉपुलर टूल है। जब भी कोई किसी को कहते हैं कि एआई में इसके बारे में सर्च करो तो वो सबसे पहले चैट जीपीटी ही खोलता है, ठीक है ना। चैट जीपीटी जो है मोस्ट पावरफुल लैंग्वेज मॉडल है, जनरेट टेक्स्ट कर सकता है, ट्रांसलेट कर सकता है language, write different kind of creative, तो बहुत सारे इसमें फीचर्स हैं। लेकिन हमारे को अब आज हमने अगर ये वीडियो देखी है तो हमारे को आज जो है पता होना चाहिए कि अब चैट जीपीटी जस्ट एक पार्ट है एआई का, एक एआई जो समुंदर है उसका छोटा सा एक पार्ट है चैट जीपीटी। बहुत सारे अदर में जो है टूल्स हैं जो कि हम बहुत बेहतर तरीके से जो है एक प्रोफेशनल यूज़ कर सकता है, ठीक है ना। तो आज हम चैट जीपीटी के अलावा उन टूल्स की भी बात करेंगे जो कि एक प्रोफेशनल, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक कंपनी सेक्रेटरी, एक एडवोकेट, एक अकाउंटेंट जो है यूज़ कर सकता है अपने काम को जो है ईजी करने के लिए। तो हमारे को चैट जीपीटी का तो हमारे को पता ही है अच्छे से, चैट जीपीटी का तो, ठीक है ना। चैट जीपीटी का यहाँ पे भी लिंक भी दे रखा है, ठीक है ना, लेकिन अभी ये राइटिंग उसमें है तो लिंक आपके पास होगा ही इसका। चैट जीपीटी तो आप नॉर्मल आपको लिंक सबके मिल ही जाएंगे, ठीक है, आप गूगल पे करेंगे। बात है समझना कि ये टूल्स कैसे यूज़ होते हैं। सेकेंड वन जो है वो कौन सा है, गूगल जेमिनी। गूगल जेमिनी क्या है, इसको भी आप चैट जीपीटी की तरह ही यूज़ कर सकते हैं, बल्कि उसको उससे ज़्यादा आपको फ़ायदा दे सकता है। बात यह है कि इसको यूज़ करना, इसको सही प्रॉम्प्ट देना, इसको किस तरीके से जो है हमें हमारे को कमांड देनी है, वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। बात यह है कि मल्टी मॉडल, ये भी मल्टी मॉडल है। इसमें क्या है, that can understood text, जो आप लिखोगे, जैसे चैट जीपीटी में लिखते हैं वो कमांड दे देता है उसके हिसाब से, ठीक है। इसी तरीके से ये भी है, लेकिन इसमें मज़ेदार बात क्या है, इसमें आप इमेजेस भी अपलोड कर सकते हो। कोई इमेज अपलोड करो, ठीक है, मान लेते हैं ये वाली इमेज है, ये इमेज है, ये मैं इसमें अपलोड करूंगा ना, ये सारा इसमें से इसको रीड करके बता देगा कि इसमें ना भैया ये बातें जो है कही गई हैं।
इसको अपलोड करूंगा ये बता देगा, इसको अपलोड करूंगा इसका क्रक्स बता देगा। तो ये बेसिकली क्या है, यहाँ पे अपने को फीचर ये मिलता है कि आपको इमेज है उसको एनालिसिस करना है तो वो अपलोड कर दो भैया, वो निकाल के बता देगा। तो ये बहुत अच्छा फीचर है। चैट जीपीटी में तो आपको टेक्स्ट देना पड़ेगा उसको, यहाँ पे क्या है टेक्स्ट भी आप दे सकते हो, साथ साथ जो है इमेज भी अपलोड कर सकते हो, इसलिए इसको भी जरूर आप यूज़ करें। इसको अपने उसमें नोट डाउन करिए कि जो है गूगल जेमिनी भी जो है इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो गूगल जेमिनी। अब बात करें अगले उसकी, तो अगला आता है हमारा नेक्स्ट है हमारा क्लाउड। मैं इस लिंक को ओपन करने की कोशिश कर रहा था बट यहाँ से लिंक ओपन नहीं हो रहा, बट ठीक है ना, आप ये लिंक है इसका, आप गूगल पे डाल दीजिए, गूगल जेमिनी अपने आप आ जाएगा, तो इसको जरूर ट्राई कीजिए। थर्ड है Claude.ai। Claude.ai भी बहुत बढ़िया जो है आपको AI tool है। यहाँ पे क्या है, ये जो है क्रिएटेड बाय एंथ्रोपिक कंपनी ने इसको क्रिएट किया है। जैसे कि चैट जीपीटी जो है ओपन एआई जो है कंपनी का एक टूल है, इस तरीके से जो है एंथ्रोपिक ने जो है Claude.ai जो है क्रिएट किया है एज एन AI assistant. तो यहाँ पे क्या है, ये क्या करता है, यहाँ पे भी सेम इस तरीके से देखो सारी चीज़ें सेम होती हैं। आपको चैट जीपीटी में जिस तरीके से मिलेगा वहाँ पे भी इस तरीके से, चाहे हम गूगल जेमिनी में करें, चाहे हम Claude.ai में करें, चाहे हम और किसी टूल्स पे जा रहे हैं, लेकिन बात क्या है कि अपने को कुछ अलग अलग जो है फीचर्स और मिल जाते हैं जिसको हम यूज़ करके जो है अपने टाइम को सेव कर सकते हैं। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे इमेजेस अपलोड हो पा रही थी, यहाँ पे क्या था, इमेजेस अपलोड हो पा रही थी, ठीक है ना। कौन से में, यहाँ पे गूगल जेमिनी के अंदर इमेजेस अपलोड हो रही। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक और मजेदार बात है, यहाँ पे आप पीडीएफ भी अपलोड कर सकते हो। आपके पास कोई नोटिस आया, आपने नोटिस उठा के जस्ट यहाँ पे अपलोड करना है, उसको कह देना है kindly prepare a reply, a professional reply of this notice. वो एक पूरे नोटिस को रीड करके उसका प्रॉपरली रिप्लाई बना के आपको दे देगा कि भैया ये असेसिंग ऑफिसर है, ये जो है उसने कहा है, सारा डिन नंबर तक उसमें जो है अपना रिफ्लेक्ट हो जाएगा, A to Z आपको बस एक बार रिव्यू करना है और अब उसको फाइनल कर देना है। तो यहाँ पे अब अगर चैट जीपीटी में करते तो आपको वो नोटिस की सारी इंफॉर्मेशन वैसे टाइप करनी पड़ती, और यहाँ पे क्या है आपको अपलोड ही कर सकते हो। माइक्रोसॉफ्ट कोपायलट क्या है, माइक्रोसॉफ्ट कोपायलट भी इसी तरीके से टूल जो है टूल है, ये सेम एज अगर हम कहें तो यहाँ गूगल जेमिनी की तरह है। यहाँ पे भी जो है आप इमेजेस फॉर्म में जो है अपलोड कर सकते हो, ठीक है ना। Microsoft is a AI powered coding assistant that can help you developer writing codes faster, more efficiency and it can your task to generate code, debugging, refactoring. You can also upload the images, ठीक है ना। यहाँ पे भी आप इमेजेस, जैसे मैं दो में इमेजेस अपलोड कर सकते हो, Claude.ai में आप PDF वगैरह भी अपलोड कर सकते हो, ठीक है ना। अब बात आती है घूम फिर के प्रॉम्प्ट्स की, क्या हम ऐसे क्या कमांड दें जिससे हमारे को प्रॉपरली जो है जो हमारे को रिजल्ट चाहिए वो ही रिजल्ट जो है हमारे को मिल जाए। तो हमने डिफरेंट डिफरेंट प्रॉम्प्ट्स जो है यहाँ पे यूज़ करें। अगर हम जस्ट ये इसको देंगे ड्राफ्ट अ प्रोफेशनल रिप्लाई जो GST authority on certain matter. यहाँ पे हमने कर दिया please write a professional reply, ठीक है, जिसमें रेफरेंस नंबर सब्जेक्ट हो, तो that e invoicing is not applicable in our case, there is no such turnover, हमारी जो है हमारे ऊपर ई इनवॉइस एप्लीकेबल नहीं है, तो वो उसका रिप्लाई बना दो। तो ये अगर आप ऐसे चैट जीपीटी में डालोगे तो ये जो है इस तरीके से रिप्लाई आपको बना के दे देगा, आप उसमें डाल सकते हो, पूरा का पूरा रिप्लाई बना के दे देगा। लेकिन देखो वही सेम मैंने प्रॉम्प्ट 2 में डाला, प्रॉम्प्ट 2 जो है मैटर सेम है सारा का सारा, बस उसको कमांड देने का फर्क आ गया। पहले जो हमने कमांड दी है और जो अब कमांड दी है उसमें थोड़ा सा हमने प्रोफेशनल उस फर्क कर दिया। हमने कह दिया भैया draft the same professional reply, but capacity क्या है यहाँ पे, प्रोफेशनल कैपेसिटी में आप रिप्लाई ड्राफ्ट करो। और यहाँ पे हमने साथ में डाल दिया कि कोई प्लेस होल्डर ना हो और साथ में यूज your own knowledge. हमने क्या इसको प्रॉम्प्ट दिया, हमने कहा assume yourself as a advocate in practice where you have to draft a professional reply to the GST authority with all details, where you have to tell, किसको, प्रोफेशनल को बताना है कि हमारे ऊपर ई इनवॉइसिंग एप्लीकेबल नहीं है क्योंकि हमारी टर्नओवर जो है एक्सीड नहीं करती, हमारे को कोई भी प्लेस होल्डर नहीं चाहिए, गैपिंग वगैरह नहीं चाहिए, ठीक है ना। और यहाँ पे अपने हिसाब से आपके पास जो एआई के पास जो डाटा है उस डाटा के हिसाब से जो है आप इसका रिप्लाई ड्राफ्ट कर दो। इससे फ़ायदा क्या होता है, अगर हम इस तरीके से प्रॉम्प्ट देते हैं use your own knowledge, no place holder, तो यहाँ पे क्या होता है ना, एआई को पता लग जाता है कि मैनुअल एक्सरसाइज उसमें उस केस में क्या होता है, कम से कम होती है, आपको एडिटिंग कम से कम करनी पड़ेगी, आपको जो है ड्राफ्टेड मोस्ट कंटेंट मिल जाएगा। नहीं तो देखो काफ़ी केसेस में क्या होता है कि आपको ना बीच बीच में ब्रैकेट मिलेंगे, आपको एडिट करना पड़ेगा। अगर आप इस तरीके से कमांड दोगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पे उस तरीके से रिप्लाई जो है वहाँ पे कम हो जाते हैं। जैसे हमने इसमें यहाँ पे ऊपर वाले में देखो रेफरेंस नंबर यहाँ पे इसने खाली यही डाला होगा, reference number from previous correspondence. यहाँ पे क्या कर दिया इसने, क्योंकि हमने कहा इसको प्लेस होल्डर वगैरह नहीं डालने, इसने एक रेफरेंस नंबर क्रिएट कर दिया, इसने सब्जेक्ट क्रिएट कर दिया क्लैरिफिकेशन ऑन नॉन एप्लीकेबल, ठीक है ना। तो यहाँ पे उसने सब्जेक्ट वगैरह भी यहाँ पे डाल दिया, यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर नहीं था यहाँ, ठीक है, उसने यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर जो है यहाँ पे अज्यूम कर लिया, यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 23-24 अज्यूम कर लिया, ठीक है ना। इस तरीके से अजम्पशन बेसिस पे अगर ये नहीं होगा तो हम इसको रिप्लेस करेंगे, ठीक है ना। तो ये फ़र्क हो जाता है। यहाँ पे हमने उसको एज अ प्रोफेशनल कैपेसिटी में कहा तो उसने कहा एज अ एप्लीकेबल प्रोविजंस, इस तरीके से उसने वहाँ पे जो है फाइनेंशियल ईयर डाल दिया, प्रोविजंस चेंज कर दिए, मतलब वहाँ पे स्टेट कर दिए, यहाँ पे एनक्लोज कर दिया ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, क्योंकि उसने क्या किया, ऑडिट तो नहीं है, ठीक है ना। चैट जीपीटी ने अज्यूम किया कि टर्नओवर तो आपकी एक्सीड नहीं कर रही इनवॉइसिंग की, बट हो सकता है इसकी ऑडिट होती है, तो उसके हिसाब से उसने क्या एनक्लोज कर दिया, ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो जो है डाल दिया। यहाँ पे ऑडिटेड, ऊपर वाले में देखो उसने ऑडिटेड नहीं डाला, ऊपर वाले उसने क्या किया फाइनेंशियल स्टेटमेंट, यहाँ पे उसने इवेल्युएट करा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट हो सकता है ऑडिटेड होती हो, तो इसलिए वहाँ पे उसने जो है हमने प्रॉम्प्ट एज अ प्रोफेशनल दिया, तो उसने यहाँ पे डाल दिया कि आप audited financial statement in case उसको, अदरवाइज क्या है इसको रिव्यू तो करना ही पड़ेगा, ठीक है, प्रॉम्प्ट 1 को भी रिव्यू करना पड़ेगा, प्रॉम्प्ट 2 को भी रिव्यू करना पड़ेगा, लेकिन फ़र्क ये आ जाता है कि प्रॉम्प्ट 1 में जो है और प्रॉम्प्ट 2 में कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। प्रॉम्प्ट 3 जो है फॉर्मेट, अब हम एक ऐसा प्रॉम्प्ट जो है MS word से ही क्रिएट कर देते, जहाँ पे एक प्रॉम्प्ट अगर हम ये देंगे ना यहाँ पे I want to automate formatting, ठीक है ना, VBA code वगैरह, तो यहाँ पे क्या होगा, इसी के थ्रू जो है यहाँ पे टाइम्स रोमन हमने कह दिया सारा कुछ टाइम रोमन में कर दो, 11 साइज फॉन्ट का 11 साइज कर दो, जो है टू डियर रिस्पेक्टेड, इसके बाद कॉमा आना चाहिए, सब्जेक्ट रेफरेंस जो है बोल्ड में होना चाहिए, देयर कोई भी फालतू स्पेस नहीं होना चाहिए, लाइन स्पेसिंग जो है वो 1 होनी चाहिए, ऑल फॉन्ट जो है जस्ट अलाइन इन एंड प्रॉपरली जो है अलाइंड होना चाहिए। इसके लिए क्या करा हमने, चैट जीपीटी को कहा VBA code create कर दो, तो हम इस तरीके से वो VBA code भी क्रिएट करके देगा हमें को, जस्ट वो कोड जो है कॉपी पेस्ट करना होता है मॉड्यूल के अंदर और वहाँ पे जो है चेंजेस करके मिल जाते हैं, ठीक है ना। इस तरीके से इसको मैं प्रैक्टिकली भी जो है एक बार दिखाऊंगा, ठीक है। अगर अभी एक बार पूरे डिस्कशन हो जाए, अगर यहाँ पे ज़्यादा लेंदी नहीं होती, नहीं तो इसको नेक्स्ट सेगमेंट में कवर करूँगा कि किस तरीके से ये प्रैक्टिकल जो है यही चीज़ें यूज़ होती हैं। रिप्लाई 3 इस तरीके से क्या है कि यहाँ पे अगर हम देखते तो ये सारा का सारा यहाँ पे जो है इसमें चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। इस तरीके से बहुत सारे यहाँ पे अलग अलग हमने प्रॉम्प्ट्स डाले हैं, जहाँ पे अलग अलग जो है यहाँ पे मेनली क्या होता है, देखो प्रॉम्प्ट्स को समझना कि प्रॉम्प्ट्स क्या है, सिनेरियो के हिसाब से जो है प्रॉम्प्ट्स दिए जाते हैं कि क्या सिनेरियो है उस हिसाब से। ओपन एंडेड क्वेश्चन है तो उसका प्रॉम्प्ट जो है can you describe your experience with, ठीक है ना, ओपन एंडेड कर रहे हो तो इस तरीके से उसकी शुरुआत करो। प्रॉब्लम सॉल्विंग अगर प्रॉम्प्ट देना है अगर हमारे को तो how you will approach solving, ठीक है ना, ताकि वो सोल्यूशन दे उसका। What strategy would you use to overcome, can you promise a solution, comparison, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें हैं। Reflected prompts, how you feel, तो अलग अलग सिनेरियो के हिसाब से जो है अलग अलग प्रॉम्प्ट्स जो है यूज़ करे जाते हैं। अब बात आती है MS Excel, word और पावर पॉइंट के अंदर किस तरीके से हम प्रॉम्प्ट यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी हम प्रॉम्प्ट यूज़ कर सकते हैं, चाहे बात हो एक्सेल की, चाहे वो बात हो वर्ड की, चाहे वो बात हो पावर पॉइंट की। तो यहाँ पे हम इन सारी चीज़ों पे अभी मैं प्रैक्टिकली भी आपको ना एक उसमें दिखाऊंगा कि कैसे यूज़ हो सकते हैं। प्रैक्टिकली ये सारी चीज़ें जो हैं हम AI की मदद से क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे अब हमारे को अब अलग अलग ना वेबसाइट्स वगैरह हैं, यहाँ पे अलग अलग जो है AI जो है सॉफ्टवेयर्स हैं जिसको हम यूज़ कर सकते हैं। अब ये digi.com ये ज़रूर यूज़ कीजिए। इसमें क्या है कि काफ़ी लोग जो है अकाउंटिंग वगैरह जो करते हैं वहाँ पे क्या है वो काफ़ी लोग टैली वगैरह यूज़ करते हैं। टैली वगैरह में क्या है, एक एक इनवॉइस, कई लोग एक एक इनवॉइस डालते हैं। यहाँ पे आपको क्या फीचर मिल जाएगा, अपलोड करो उस इनवॉइस को, वो स्कैन करेगा, सारी डिटेल जो है वहाँ के उसको स्कैन कर लेगा, क्या टैक्स है, क्या टैक्सेबल वैल्यू है, कौन सेलर है, कौन बायर है, सारी वैल्यू निकाल लेगा। उसके हिसाब से वो अकाउंटिंग एंट्री भी पोस्ट कर देगा। हमें करना क्या है, जस्ट रिव्यू करना है कि भैया सारी चीज़ें ठीक है कि नहीं है। इस तरीके से इतने बढ़िया बढ़िया टूल्स आ चुके हैं। देखो कोई मैनुअल इंटरवेंशन की जरूरत नहीं। गेट गेट कैनोपी जो है इसको यूज़ कर सकते हो, ये भी बहुत एक अच्छा AI software है। ये क्या करता है, मैं एक वेब पेज, हर एक क्लाइंट का एक अलग से वेब पेज बना देगा, आप डायरेक्ट उसका कम्युनिकेशन के लिए उसमें सारा आ जाएगा कि इस पर्सन से ये इस टाइम पे कम्युनिकेट हुआ था, ठीक है ना। इसके अलावा वो उस क्लाइंट वाइज टैक्स प्लानिंग भी बता देगा, भैया इसकी ऐसे इस तरीके से टैक्स प्लानिंग हो सकती है, उसको ऑटोमेज इनवॉइस सेंड कर देगा, रिमाइंडर सेंड कर देगा। बहुत ही क्लासिक जो है हमारे प्रोफेशनल्स कैटेगरी के लिए जो है टूल्स आ चुके हैं। फैथम वीडियो बहुत अच्छा टूल है। अब आजकल क्या है, वीडियो मीटिंग्स काफ़ी होने लग गई कोविड के बाद मेनली। तो यहाँ पे क्या है कि अब आपने मीटिंग करी, पूरी मीटिंग आधे घंटे की मीटिंग हुई, स्टॉप हो गई, उसके बाद क्या बात हुई थी, ख़त्म। यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, fathom.video के थ्रू जो है यहाँ पे क्या है कि पूरी की पूरी मीटिंग को वो एनालाइज करके उसके शॉर्ट नोट्स बना देता है, की पॉइंट्स क्या क्या थे, मीटिंग की समरी क्या थी, वो सारी की सारी उस वीडियो को स्टडी करके जो है वहाँ पे आपको बना के दे देगा, कोई अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है। firefiles.ai ये भी इसी तरीके से है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी वो नोट्स बना के दे देता है, लेकिन इसमें क्या है, इसमें और बढ़िया है, यहाँ पे आपका वॉइस कॉल के बिहाफ पे भी, वॉइस कॉल एक था वीडियो कॉल, वहाँ पे वॉइस कॉल के बिहाफ पे भी आपको पूरी की पूरी वहाँ पे मीटिंग्स के जो नोट्स हैं वो सारे जो है बना के दे देगा। fathom.ai की तरह ही है ये भी। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वॉइस कॉल की भी आप बना सकते हो, वॉइस कॉल भी रिकॉर्ड हो जाती है। अगला है carbonhq.com। यहाँ पे ये भी जो है टूल यूज़ होता है, ये भी इस तरीके से ही काम करता है। This AI help to coordinate with team very well and analyse the pendency of work with teammates, ठीक है ना। तो क्या कोऑर्डिनेशन है, किसका क्या काम पेंडिंग है, ये सारा जो है AI based कि क्या नेक्स्ट स्टेप लेना चाहिए, किसको क्या काम असाइन करना चाहिए यहाँ पे। इसके बाद आ जाता है एक suvid.ai। यहाँ पे क्या है, इसका इंटीग्रेशन है, टैली के साथ भी इंटीग्रेशन है, इसका व्यापार सॉफ्टवेयर के साथ भी इंटीग्रेशन है। यहाँ पे क्या है कि आप अब किसी की इतनी सारी एंट्रीज होती हैं, कई लोग मैनुअल एंट्री कर रहे हैं, उसकी जगह क्या है, यहाँ पे आप अपलोड करो, बैंक स्टेटमेंट अपलोड करो, sales Excel file, purchase Excel file वगैरह अपलोड करो, यहाँ पे वो सारी के सारी जो है पोस्टिंग वगैरह जो है करके दे देगा आपको टैली के अंदर। इतने बेहतरीन जो है टूल आ चुके हैं। जोहो की बात करें, जोहो जो है काफ़ी आजकल चर्चा में है, तो इसमें भी AI जो है आ चुका है। चाहे हम बात करें CRM के बेसिस पे, CRM के केसेस में फोरकास्ट वगैरह के लिए, चाहे और टूल्स के लिए। रिक्रूटमेंट के अंदर भी AI आ चुका है, इसके रिक्रूटमेंट में भी आ चुका है और इन्वेंट्री के अंदर भी आ चुका है। ये सब के अंदर जो है कहीं ना कहीं जो है हमारे को देखने को मिलता है कि अब AI आ चुका है। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं। अब बात है कि यहाँ पे ये सारी जो हमने बातें करी, इसके किस तरीके से, जैसे अगर हम वर्ड में बात करें, वर्ड में AI कैसे यूज़ करेंगे, पावर पॉइंट में कैसे यूज़ करेंगे और उसमें कैसे वो यूज़ करेंगे, उसको हम जो है डिफरेंट एक पार्ट में करेंगे, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा आधे घंटे की डिस्कशन ऑलमोस्ट हो चुकी है, तो काफ़ी ज़्यादा लंबी डिस्कशन और ज़्यादा हो जाएगी है।
उसको भी हम सेपरेटली कवर करेंगे। इसमें वो सारे टूल्स हमने साथ में अनेक्स करे हुए हैं ताकि वो जो है उसका इम्पैक्ट जो है हम प्रैक्टिकली साथ साथ दे सके। ये आज जो थी हमने जस्ट एक ओवरव्यू किया है पूरा का पूरा एआई के बारे में कि प्रोफेशनल्स को एआई को किस तरीके से यूज़ करना है। बाकी का सेगमेंट हम इसको नेक्स्ट पार्ट में कवर अप करेंगे, राइट। तो इसी के साथ आज की डिस्कशन को क्लोज करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल then bye bye, जय हिंद, जय भारत।